बात बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हैं और अच्छे हैं। तो आज हम हमारी जो Sanskrit की कक्षा है उसमें आज हम पढ़ेंगे आपके संख्यावाचक शब्द, यानी कि आज हम संख्या पढ़ेंगे Sanskrit की। अगर आपको याद हो तो मैंने आपको इससे पहली कक्षा में, अगर आपको याद हो तो हम पिछली कक्षा में ये संख्याएं पढ़ चुके थे। हमने कहाँ तक पढ़ी थी पिछली कक्षा में? हमने एक से चालीस तक यानी कि चत्वारिंशत तक हमने पढ़ ली थी। और मैंने आपको ये भी बताया था कि इसमें जो संख्या एक से चार तक होती हैं वो हमारी तीनों ही वचनों में प्रयोग की जाती हैं। ठीक है, आज हम पढ़ेंगे अपनी आपकी संख्या फोर्टी वन से सिक्सटी तक, यानी कि एक चत्वारिंशत से षष्टि तक। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं आज की अपनी संख्यावाचक शब्द की कक्षा। चालीस आपको पता ही है कि कि, किसे कहते हैं Sanskrit में, चत्वारिंशत। ठीक है, चत्वारिंशत। अब है फोर्टी वन, फोर्टी वन यानी कि एक को हम आगे रखेंगे और जो हमारा चत्वारिंशत है उसे हम पीछे रखेंगे। एक चत्वारिंशत। फोर्टी टू द्विचत्वारिंशत्, फोर्टी थ्री त्रिचत्वारिंशत्, फोर्टी फोर चतुश्चत्वारिंशत्, फोर्टी फाइव पंचचत्वारिंशत्, फोर्टी सिक्स षष्टचत्वारिंशत्, फोर्टी सेवन सप्तचत्वारिंशत्, फोर्टी एट अष्टचत्वारिंशत्, फोर्टी नाइन नवचत्वारिंशत्, फिफ्टी पंचाशत। ठीक है, फोर्टी को क्या बोला हमने? चत्वारिंशत, और फिफ्टी को हम बोलेंगे पंचाशत। तो आपने देखा जब हमारा चालीस यहाँ पर चत्वारिंशत कहलाया तो उसके बाद जो हमारी इकतालीस, बयालीस, तैतालीस, चवालीस, पैंतालीस, ये आगे की जो हमारी संख्या है उसमें क्या लगता है क्या बस हमारा हमारी जो एक से दस तक की संख्या थी या एक से नौ तक की संख्या थी है ना, हमारी वो लगती गई। देखिए जैसे एक, द्वि, त्रि, चतुष, पंच, षट, सप्त, अष्ट, नव। ठीक है, हमको सिर्फ ये याद रखना है कि चालीस को क्या कहते हैं, उसके बाद हम चालीस के आगे की संख्याओं को खुद कर सकते हैं।
अब जैसे मैंने अभी पढ़ाया था चालीस को क्या कहते क्या कहते हैं? चत्वारिंशत। तो उसी के आगे चत्वारिंशत के आगे हम एक चत्वारिंशत, द्विचत्वारिंशत, त्रिचत्वारिंशत, चतुश्चत्वारिंशत, पंचचत्वारिंशत, षट्चत्वारिंशत, सप्तचत्वारिंशत, अष्टचत्वारिंशत, नवचत्वारिंशत, पंचाशत। ठीक है? अब हम ये ध्यान में रखेंगे, आपको ये याद रखना है कि हम पचास को क्या कहते हैं Sanskrit में। पचास को हम Sanskrit में कहते हैं पंचाशत। अब उसी तरह जैसे हमारे एक चत्वारिंशत होता गया, अब उसी तरह हमारा एक पंचाशत, द्विपंचाशत, त्रिपंचाशत, ऐसे संख्या हमारी आगे तक होती जाएंगी। चलिए देख लेते हैं। जैसे इक्यावन यानी कि फिफ्टी वन, आप देख रहे हैं कि इसमें भी एक से नौ तक संख्याएं लगी हुई हैं। एक, द्वि, त्रि, चतुः, पंच, षट, सप्त, अष्ट, नव और आगे हमारा आ गया षष्टि। फिर उसके बाद क्या लगा हुआ है? पंचाशत, पंचाशत, है ना। तो आपको सिर्फ क्या याद रखना है, आपको सिर्फ ये बीस, तीस, चालीस, पचास, साठ ये वाली संख्या आपको याद रखनी है। उसके बाद आप एक से नौ तक की संख्या इनके पहले लिख देंगे तो आपको ये एक से साठ तक संख्या जो है वो याद हो जाएंगी। चलिए देखते हैं इक्यावन यानी फिफ्टी वन, एक पंचाशत, फिफ्टी टू, द्विपंचाशत, फिफ्टी थ्री, त्रिपंचाशत, फिफ्टी फोर, चतुः पंचाशत, फिफ्टी फाइव, पंच पंचाशत, फिफ्टी सिक्स, षट् पंचाशत, फिफ्टी सेवन, सप्त पंचाशत, फिफ्टी एट, अष्ट पंचाशत, फिफ्टी नाइन, नव पंचाशत और सिक्सटी हमारा हो गया षष्ठिः। क्या हो गया ये? षष्ठिः। तो ये आपकी क्या हो गई? ये आपकी हो गई संख्या चालीस से साठ तक की। आप अब अब अगर आप देखें शुरुआत से तो आप एक से साठ तक की संख्या याद कर चुके हैं, है ना? आप कर चुके हैं ना एक से साठ तक की संख्या याद, ठीक है। तो ये आप अब बस आपको क्या याद रखना है Sanskrit की संख्या में, आपको एक से दस तक Sanskrit में संख्या बहुत ही अच्छे से आनी चाहिए। उसके बाद जो आपकी ग्यारह से स्टार्ट हो रही हैं, उसके बाद यहाँ आप देखेंगे एकादश, द्वादश, त्रयोदश, चतुर्दश, दस दस आ रहा है।